सो हेलो दोस्तों, आज हम अपनी एक्सरसाइज 11.4 स्टार्ट करने जा रहे हैं। तो हमारी एक्सरसाइज में क्वेश्चन वन कहता है find each of the following यानी इसमें कुछ नहीं, हमें वैल्यू निकालनी है जो भी हमें पूछा गया है। कहता है seven percent of seven one five zero कहता है इसका सात परसेंट निकाल लो। तो जब भी किसी का सात परसेंट या कोई किसी का भी percentage निकालना है तो हम क्या करते हैं, जितना परसेंट निकालना है वो और percentage को हटाना होता है। हटाने के लिए हम क्या करते हैं, डिवाइड कर देते हैं हंड्रेड से, ठीक है, percentage हटाने के लिए। अब ज़ीरो से ज़ीरो कैंसिल करो, मल्टीप्लाई, सेवन फाइव ज़ा थर्टी फाइव कैरी थ्री, सेवन वन ज़ा सेवन, सेवन और three ten carry one, seven seven forty nine और वन फिफ्टी, ठीक है। तो ये हो गया हमारे पास फाइव ज़ीरो ज़ीरो फाइव। तो उसके बाद ये हमारे पास एक ज़ीरो है, तो ये ज़ीरो क्या हो जाएगी, इसके डिवाइड में ज़ीरो है टेन, तो इस ज़ीरो के लिए हम क्या करेंगे, एक पॉइंट लगा देंगे, तो ये आंसर क्या आ जाएगा फाइव हंड्रेड फिफ्टी, ठीक है। तो इकहत्तर सौ पचास का सात परसेंट कितना होगा, पाँच सौ, पाँच सौ पॉइंट पाँच, ठीक है। अब इसी तरह से कहता है forty percent of four hundred K G, तो फोर्टी परसेंट कैसे निकालते हैं, फोर्टी, इसको आगे लिख लो या पीछे लिख लो कोई फ़र्क नहीं पड़ता, फोर हंड्रेड, ठीक है, उसका फोर्टी परसेंट कैंसिल करो, दोनों ज़ीरो से दोनों ज़ीरो कैंसिल, फोर फोर ज़ा सिक्सटीन और ये एक ज़ीरो है तो ये as it is one sixty K G, ठीक है। थर्ड कहता है twenty percent of fifteen point one two five litres, तो ट्वेंटी परसेंट क्या होगा, twenty divide by hundred multiply one five one two five, point इसका हटाएंगे तो यहाँ पे थाउजेंड आ जाएगा, इस ज़ीरो से ये ज़ीरो कैंसिल, तो टू वन ज़ा टू, टू फाइव ज़ा टेन, फाइव से कैंसिल करो, फाइव वन ज़ा फाइव, फाइव थ्री ज़ा फिफ्टीन, फाइव टू ज़ा टेन और यहाँ पे बीच में आ जाएगा ज़ीरो, बचा कितना है पे टू, तो फाइव फाइव ज़ा ट्वेंटी फाइव, तो अब तीन ज़ीरो तो तीन डेसिम तीन आगे डिजिट छोड़ के, तो three point zero two five क्या हो जाएगा हमारा, ये एल है पीछे लीटर्स, ठीक है। तो ये हो जाएगा हमारा percentage. अब इसी तरह से ये देखो थर्टी, मतलब हमारे पास ये कितना हो गया three one by three kilometre, तो सबसे पहले इसको चेंज कर लेते हैं हम, थ्री थ्री ज़ा नाइन और one, ten by three percent of ninety kilometre क्या हो जाएगा यहाँ पे, अब थ्री बाई टेन को तो सॉरी टेन बाई थ्री हो जाएगा, थ्री बाई टेन नहीं, ten divide by three, percentage हटाने के लिए हंड्रेड से मल्टीप्लाई, मल्टीप्लाई बाई नाइन्टी करो कैंसिल, थ्री वन ज़ा थ्री, थ्री थ्री ज़ा नाइन्टी, ज़ीरो, इस ज़ीरो से ये ज़ीरो कैंसिल, इस ज़ीरो से ये ज़ीरो कैंसिल, आंसर क्या आ गया सिर्फ थ्री, तो थ्री किलोमीटर क्या हो जाएगा इसका आंसर।
इसी तरह से two point five of six hundred metres, तो क्या हो जाएगा, पॉइंट हटाएंगे तो नीचे टेन और percentage हटाएंगे तो हंड्रेड से मल्टीप्लाई। सिक्स हंड्रेड यहाँ पहले ही था तो दो ज़ीरो से दो ज़ीरो कैंसिल। अब और क्या बचा हमारे पास, देखो कैंसिल करते हैं हम फाइव से, तो फाइव फाइव ज़ा ट्वेंटी फाइव, फाइव टू ज़ा टेन, टू वन ज़ा टू, टू थ्री ज़ा सिक्स, तो फाइव थ्री ज़ा फिफ्टीन मीटर्स। ठीक है, ये हो गया हमारा क्वेश्चन वन कंप्लीट। देखते हैं सेकंड क्वेश्चन। सेकंड क्वेश्चन कहता है find the number whose twelve and half percent of sixty four. ठीक है, हमें इसमें क्या देखना है, हमें एक ऐसा नंबर ढूंढना है जिसका साढ़े बारह परसेंट करे तो वो क्या हो जाए सिक्सटी फोर। तो हम जब हमें नहीं पता था तो हम क्या करते हैं, मान लेते हैं, एज्यूम कर लेते हैं। तो हम लिखेंगे let the number is a. ठीक है, तो ए का ट्वेल्व पॉइंट हाफ यानी ए का मल्टीप्लाई करेंगे ट्वेल्व एंड हाफ कितना हो जाएगा, टू ट्वेल्व ज़ा ट्वेंटी फोर और one twenty five by two percent किसके इक्वल हो गया, सिक्सटी फोर के इक्वल। ठीक है, अब percentage को हटाओ, यहाँ पे क्या हो गया twenty five by two percentage को हटाएंगे तो हंड्रेड, ये क्या हो गया सिक्सटी फोर। अब जो भी वैल्यू निकालनी है तो उसके अलावा हम सारा उधर लेके जाते हैं, तो यहाँ क्या बचा ए, ये सिक्सटी फोर। अब ये नीचे डिवाइड में ऊपर क्या आ जाएगा मल्टीप्लाई में, और ये मल्टीप्लाई में ट्वेंटी फाइव ये डिवाइड में चला जाएगा, तो ट्वेंटी फाइव वन ज़ा ट्वेंटी फाइव, ट्वेंटी फाइव फोर ज़ा हंड्रेड, करो मल्टीप्लाई, फोर टू ज़ा एट, तो सिक्सटी फोर की एट से मल्टीप्लाई करो, एट फोर ज़ा थर्टी टू, कैरी थ्री, एट सिक्स ज़ा फोर्टी एट, फोर्टी एट और थ्री फिफ्टी वन। तो हमारे पास वो नंबर कौन सा हो जाएगा फाइव हंड्रेड ट्वेल्व। ठीक है, तो जो नंबर पूछा था यानी ए की वैल्यू क्या आ गई हमारे पास फाइव हंड्रेड ट्वेल्व। इसी तरह से क्वेश्चन थर्ड देखो, कहता what is the number six one by four percent of which is two. कहता है कि वो कौन सा नंबर है जिसका अगर छः एक बटा चार परसेंट कर दे तो टू आ जाए, तो हमें नहीं पता उस नंबर का तो मान लेते हैं let the number is N, हमको नहीं पता, तो एन का ठीक है कितना six point six one by four percent कितना आना चाहिए टू। कन्वर्ट करो सबसे पहले इसको, फोर सिक्स चा ट्वेंटी फोर, ट्वेंटी फोर और one twenty five by four, percentage हटाएंगे तो क्या होएगा हंड्रेड से divide is equal to two. क्या करेंगे सब कुछ उधर ले जाएंगे, एन बचा इधर टू, ये ऊपर आ जाएगा फोर इंटू हंड्रेड, नीचे क्या बचा ट्वेंटी फाइव, ट्वेंटी फाइव वन ज़ा ट्वेंटी फाइव, ट्वेंटी फाइव फोर ज़ा हंड्रेड, तो टू फोर ज़ा एट, एट फोर ज़ा थर्टी टू। तो वो नंबर जिसका छः से एक बटा चार परसेंट हमारे पास दो होता है वो नंबर क्या है थर्टी टू, यानी एन की वैल्यू क्या आ गई थर्टी टू, वो नंबर क्या है थर्टी टू। इसी तरह से क्वेश्चन फोर्थ कहता है if six is fifty percent of a number what is that number. कहता है अगर छः जो है वो पचास परसेंट है किसी नंबर का तो वो नंबर क्या होगा। तो हमें पता है कि जब नंबर नहीं पता तो हम मान लेते हैं।
Let the number is N, ठीक है। तो एन का फिफ्टी परसेंट, जब भी का लगा के फिफ्टी परसेंट आए तो उसको क्या कर देते हैं हम मल्टीप्लाई में, किसके इक्वल है, सिक्स के इक्वल। फिफ्टी परसेंट को हटाओ, N multiply fifty divide by hundred is equal to six. Zero से जीरो कैंसिल, फाइव वन ज़ा फाइव, फाइव टू ज़ा टेन। तो एन की वैल्यू क्या आ गई, इधर ये डिवाइड में था, उधर जाके क्या हो जाएगा मल्टीप्लाई में, तो सिक्स टू ज़ा ट्वेल्व, यानी वो नंबर हमारे पास क्या हो गया ट्वेल्व, ठीक है। तो यहाँ पे हमारी एक्सरसाइज होती है कंप्लीट। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट एक्सरसाइज के साथ।